हेलो एवरीवन, चलिए आज हम करते हैं Giggles activity table and stool का बॉक्स का अनबॉक्सिंग। मैंने ये बॉक्स अपने बेटे के लिए मंगाया है क्योंकि मेरा बेटा मैथ्स का वर्क करते हुए बहुत रोता है, तो मुझे लगा कि मुझे एक ऐसा स्टूल और टेबल की ज़रूरत है जिससे कि वो वाइट बोर्ड टेबल हो, जिससे कि वो वहीं पर लिखे और वहीं पर रब कर दे, फ़न भी हो जाए और उसका वर्क भी कंप्लीट हो जाए। तो मैंने बहुत सर्च किया, सर्च करने के बाद मुझे Giggles का Activity table and stool बहुत अच्छा लगा। मेरा बेटा बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इसको ओपन करने में। आप वीडियो में देख ही रहे होंगे कि वेदांत कितनी जल्दी से इसको अनबॉक्स करना चाहता है। इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छे से की गई है। और चलिए अब देखते हैं बॉक्स के अंदर कैसा stool और टेबल निकलता है। देखिए ये जो stool और टेबल है दोनों चीज़ें एक ही बॉक्स में आई हैं और इसके साथ एक ये इन्होंने बैग भी दिया है जिसमें कि आप इरेज़र, पेंसिल और मार्कर भी रख सकते हो। और जो इसकी क्वालिटी है बहुत अच्छी क्वालिटी का है ये। इसमें जो वुड का यूज़ किया गया है बहुत अच्छा वुडन है। और stool भी और टेबल दोनों हैवी भी हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत लाइट वेट है, आप इधर से उधर रखेंगे तो टूट जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ये फोल्डेबल है, आप अपने अकॉर्डिंग इसको फोल्ड करके कहीं पे रख सकते हैं। मीन्स कि ज़्यादा स्पेस की आपको ज़रूरत नहीं है रखने के लिए। और इसका जो बैग है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है, आप इसको टेबल के साइड में हैंग कर सकते हो। और एली प्रिंट है तो बच्चे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं इस प्रिंट के साथ। ये फन स्कूल का है। इस टेबल और stool के साथ हमें ये चार पेंच दिए गए हैं। अगर आप अपनी टेबल को फोल्ड करना चाहते हो तो आप ये पेंच को मत यूज़ कीजिए। अगर आप उसको फोल्ड नहीं करके रखना चाहते हो, स्टैंडिंग पोजीशन में ही रखना चाहते हो, तो आप ये स्क्रूज़ को चारों टेबल में दो और टू ही stool में लगाकर यूज़ कर सकते हो। ये इस बॉक्स के साथ टोटल फोर आए हैं, टू टेबल के लिए और टू stool के लिए। तो देखिए Vedant is super excited to write on his new table. और मैंने जब वेदांत को बोला कि वेदांत चलो मैथ्स का वर्क करते हैं, तो he said कि नहीं मम्मा आज मैं ड्राइंग करूँगा। तो you can also buy this product from Amazon.